बॉलिवुट की सेरनी कहे जाने वाली मशूर फिल्म एक्टर कंगना रनावत ने अब राजनितिक छेतर में भी कदम रग दिया है इस लोग सबा चुनाव में बीजेपी ने कंगना को हिमाचल प्रदेश की मंडी लोग सबा सीट से अपना उमिद्वार गोसित किया है लेकिन आपको ये जानकर हिरानी होगी कंगना की राजनितिक करियर को लेकर चार साल पहले ही मद्प्रदेश की खरगोन के जाने माने जोतिसी गोल्ड मेटलिस डॉक्टर बसंसोनी ने भवविश्वानी कर दी थी क्या थी वो भवविश्वानी चलिए आपको सुनाते हैं अच्छे पद पर देश प्रेमी पार्टी को जोईन करेगी जो देश हित में काम करती है वो भविश्वानी मेरी आज सच थाबित हुई है कंगना के राजनितिक करियर को लेकर की गई भवविश्वानी तो सही साबित हुई लेकिन अब चुनाओं में जीत हार को लेकर जोतिसी ने वर्तमान में कंगना की कुंडली को देखने के बाद गरनक्षत्रों के आधार पर फिर एक बड़ी पविश्वानी कर दी है लोकलेटिन से खास बादचीत में उन्होंने कहा है कि चार जून को आने वाले नतीजे कंगना के पक्षि में होंगे क्योंकि इस दिन उनकी कुंडली में वाशी योग, चकरवर्ती राजी योग, गज केशरी योग के साथ सुव योग बन रहा है इनके आसिवास से और मोदी जी के चहरे के साथ सोयम के दबंग वर्चस की वज़े से कंगना जीत का सहरा बांदेगी कंगना रानावाज जी की कुंडली को देखेंगे तो मिथूल लगने की पत्रिका है और इस पत्रिका के अंदर धनुराशी बनती है मंगल की महादशा चल रही है मंगल में मंगल का प्रत्यंतर पच्चिफ तीन दो हजाज चोविस तक था इसी दिन उनका टिकिट फाइनल हुआ है अब हम आगे देखते हैं मंगल में रहू का प्रत्यंतर चल रहा है वोटिंग के समय गुरू का प्रत्यंतर रहेगा एक जुन को वोटिंग है सातवे चरण में मंडी लोकसवा छेतर में वोट डाले जाएंगे उस दिन के नतीजे आने वाले चार जुन को गोशित होंगे इस ग्रह नक्षत्र कंगाना जी के पक्ष में अपने आशिरवाद दे रहे हैं कंगाना जी के कुली में वाशी योग, चक्रवर्ती राजियोग, गज केसरी योग, आधी शुब योग की क्रपा के कारण एवं मोदी जी के चेहरे का लाप और स्वेम के दबंगाई के कारण कंगना जी के जीतने का प्रबल योग बनता है क्योंकि 4 जून भी उनके पक्ष में गर्ण नक्षत्र दर्शा रहे कंगना की जीत कुल लेकर की गई जोतिसी के बविश्वाने कितने साटिक बेटती है यह तो आने वला वक्त ही बताएगा फिलाल या देखना बड़ा दिल्चस्प होगा कि बॉलिवुड में अपने एक्टिंग से बड़े बड़ो को धुल चटाने वाली कंगना राजनीती के छेत्र में किस तरह दाओं पेज खेलती है लोकलाइटिन के लिए खरगोन से दीपक पांडे की रिपोर्ट